बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये राई का कुरिया है जो हमने एक बड़ा चम्मच लिया है, इसे भून लेंगे और इसे ठंडा होने के रख देंगे। ठंडा हो जाएगा, इसके बाद इसको मिक्सी में डालकर हम पीस लेंगे। इसका बारीक पाउडर बना लेंगे। अभी जो लेग पीस है इसमें बड़े बड़े हम कट लगाएंगे, अंदर तक कट लगाएंगे ताकि मसाला पूरा चिकन के अंदर तक जाए। ये हमने कट लगा लिया। इसी तरह सभी लेग पीस पे हम कट लगा लेंगे। इसमें जो अभी हमने पाउडर पीसा था राई के कुरिए का, वो डाल देंगे। इसमें नमक डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अभी इस पे हम दो बड़े चम्मच ऑयल मिक्स करेंगे। ये कुकिंग ऑयल है, आप चाहो सरसों का ऑयल भी ले सकते हो। ये हमने रेगुलर ऑयल लिया है। कुछ देर तक इसे ढककर रख देंगे हम। अभी दो चम्मच भर के विनेगर मिला दिया हमने। वापस ढककर रख देंगे और दस मिनट तक रखेंगे। दो चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें ज़ीरा डालकर हमने कांदा बारीक चॉप करके डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। इसमें अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे, इसे भी भूनेंगे। अब सारे मसाले मिलाएंगे। हरी मिर्ची ये भी कूट ली हमने, धनिया ज़ीरा पाउडर, मिर्च पाउडर, नमक, इन सबको मिक्स करेंगे और भून लेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसे पकने देंगे। इसे लगातार चलाते रहिए ताकि नीचे चिपके ना। ये हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। अभी जो हमने बटाटे लिए हैं, बड़े बड़े बटाटे दो लिए हैं, इसके पांच पीस कर दिए हैं। ये बड़े बटाटे हैं, छोटे बटाटे हो तो आप अक्खे डाल सकते हो। और इसे भी हमने दो मिनट के लिए भून लिया है। इसको भी बीच बीच में हिलाते रहिए। अब इसमें पानी डालकर बटाटा आधा पकने तक पकाइए। करीब करीब छियालीस टका पक जाए इस तरह इसको पका लीजिए। ढककर पकाना है हमें। सब मसाला हमने मिक्स कर दिया अच्छे से। अब इसे ढक देंगे। ये हमारे बटाटे पक चुके हैं आधे। अब इसमें हम लेग पीस रख देंगे। ये हमने विनेगर और ऑयल में जो मैरिनेट किया था ये बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं, ये बहुत जल्दी पक जाते हैं, इसीलिए पहले हम बटाटे पका लेते हैं। ये जो मैरिनेशन का ऑयल था ये भी हम इसमें मिला देंगे। इन सबको ढककर पका लेंगे।
ये बहुत ही टेस्टी मसालेदार Kosha Chicken तैयार है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, इंशाल्लाह बहुत अच्छी लगेगी। थोड़ा सूप बाकी है तो इसे हम हल्के हाथ से हिलाएंगे और पलटी करेंगे। ये बहुत पक चुका है तो ज़्यादा हिलाएंगे हम तो टूट जाएगा लेग पीस, तो हल्के हाथ से हिला लीजिए और कुछ देर तक और पकाइए। अगर आप इतना मसाला पसंद करते हो तो यहीं पे स्टॉप कर सकते हो, गैस बंद कर सकते हो। हम दो मिनट और पकाएंगे। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगती है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। अपनी दुआओं में हमें याद रखिए। ये टेस्टी टेस्टी Kosha Chicken तैयार है। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।